स्टूडियो सेटअप देखते हैं हम। तो हम आज youtube setup देखने वाले हैं। यूट्यूब का स्टूडियो सेटअप किस प्रकार का होता है, ये पूरा का पूरा हमारा youtube setup है और मैं एक एक कंपोनेंट की जानकारी, एक एक चीज़ की जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ कि कौन सी चीज़ का क्या यूज़ होता है। जैसे कि दोस्तों मैं आपको सर्वप्रथम बताना चाहूँगा, ये आप ये ट्राइपॉड देख रहे हो, ये ट्राइपॉड बिल्कुल देसी तरीके के हैं। ये ट्राइपॉड बिल्कुल देसी तरीके के हैं और ये एक वेल्डिंग मशीन में जाकर के बनवाए थे। तो हमारा सबसे पहला ट्राइपॉड ये था। जब संसाधन की कमी होती है, अभाव होते हैं, तो हम गांव वाले क्या सोचते हैं कि कुछ ना कुछ कम खर्च में जुगाड़ हो जाए, तो वही जुगाड़ मैंने लगाई है। तो 10 एम एम का सरिया है जो कि मकान बनाने में काम आता है, उसके ये तीन जो है पैर लगा दिए और एक ये ऊपर वाला यहाँ पर हम मोबाइल को रखते थे। ये मोबाइल स्टैंड हमने इस प्रकार की बना ली है। तो ये तो हुआ हमारा पुराना ट्राइपॉड। फिर उसके बाद में हमने ये ट्राइपॉड बनवाया था, ये ट्राइपॉड। अब ये ट्राइपॉड का यूज़ क्या है, अब आपको मैं बता दूं कि ये ट्राइपॉड हमने बनवाया था प्रोजेक्टर को रखने के लिए, प्रोजेक्टर को रखने के लिए। तो देखो दोस्तों, ये जो ऊपर नीचे भी हो जाता है, ये ऊपर नीचे भी हो जाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि बिल्कुल जो ट्राइपॉड ओरिजिनल रहता है उसके जैसा हमने ट्राइपॉड बनाने की कोशिश की थी और बिल्कुल बन भी गया था। अब आप बोल रहे होंगे ये भैया कांच क्यों रख के रखा है, तो इसका भी मैं आपको यूज़ बताऊंगा क्यों रख के रखा है। लेकिन एक बात और मैं आपको बता दूं, यहाँ पर हम अभी जो यूज़ करते हैं ये वाला ट्राइपॉड यूज़ करते हैं, बिल्कुल हूबहू जो ट्राइपॉड वो रहता है ओरिजिनल वाला जो हम बाय करते हैं फ्लिपकार्ट अमेजोन से, वो वाला ट्राइपॉड, उसी का मतलब है ना ये कॉपी है। ये भी वही है, सरिया है 10 एम एम का, 10 एम एम का सरिया हमने यहाँ पर वेल्डिंग मशीन कर, वेल्डिंग मशीन पर जा कर के ये नीचे दिखाना, ये देखो ये इस प्रकार से नीचे सपोर्ट दिए, यहाँ पर ट्यूबलाइट रखी रहती है और यहाँ पर कभी अगर शॉर्ट वीडियो बनानी हो तो ये जो सेल्फी स्टिक होती है और यहाँ पर हम मोबाइल को रखते हैं। और ये क्यों बेनिफिशियल है, अर्थात क्यों है, क्योंकि हम चाहे हमारे अकॉर्डिंग हम चाहे तो इसको है ना एडजस्टेबल कर सकते हैं। यहाँ पर पास में आकर के दिखाओ, देखो ये एक नट है और उसमें ये बोल्ट होता है, ये अगर हम कसते हैं तो फिक्स हो जाता है और अगर इसको थोड़ा सा ढीला करते हैं तो ऊपर नीचे हम इसको कर सकते हैं। ये देखिए आप, और ये ये गनवन भी घूम घूमता है, अर्थात चारों तरफ इसका व्यू देखने को हम हमें मिल जाता है। लेकिन हम क्या है कि स्टडी वीडियो बनाते हैं, इस वजह से ये क्या रहता है, बिल्कुल फिक्स रहता है। अब हम बात कर लेते हैं, ये हो गई इस ट्राइपॉड की बात हो गई। तो ये हमारा देसी ट्राइपॉड है, गांव का बिल्कुल देसी ट्राइपॉड ये।
यहाँ पर मोबाइल रखते हैं। अब अब देखते हैं हम क्या है, यहाँ पर मोबाइल रखते हैं तो इधर हो ना, यहाँ पर मोबाइल रखते हैं तो उस कंडीशन में क्या होता है कि जब हमें पता नहीं होता है कि स्क्रीन के बाहर हम लिख रहे हैं तो स्क्रीन के बाहर चले गए या फिर मतलब इधर चले गए स्क्रीन के बाहर, या यहाँ लिख रहा है और बाकी स्क्रीन में सिर्फ इतना दिख रहा है, तो इस मोबाइल का व्यू देखने के लिए इस कांच का प्रयोग करते हैं हम। इधर दिखाना आकर के इस इधर से, तो इस कांच का प्रयोग कर, करते हैं। जैसे कि अभी आपको आप दिख रहे होंगे कांच में, दिख रहे हैं कांच में, तो इस प्रकार से हम क्या करते हैं, इस कांच का प्रयोग करते हैं। अब आते हैं का क्या सेटअप है, तो आप देख लीजिए, एक तो ये ट्यूबलाइट रखी है और ऊपर ये बल्ब है, 40 वाट का बल्ब है, पच्चीस वाट की ट्यूबलाइट है और दो ट्यूबलाइट है और जल रही है। और ये जो लाइटें हैं ये क्या हो गई है, ख़राब हो गई है। ऊपर दिखा, ऊपर ये लाइट है, दो लाइट, एक ट्यूबलाइट और एक ये जो हेलोजन लाइट ख़राब हो चुकी है। लेकिन अभी हमारी दो ट्यूबलाइट चल रही है और एक बल्ब चल रहा है, और अर्थात तीन ऊपर एक नीचे। ये जो अभी सेटअप देख रहे हो ये लाइट का है। और उसके बाद में क्या ये एलईडी आपको दिख रही है, तो ये एलईडी क्या काम आती है, ये एलईडी इस काम में आती है तो हम इसको इस पेन ड्राइव के माध्यम से, इस पेन ड्राइव के माध्यम से, ये है ओटीजी और ये है आपकी क्या पेन ड्राइव, क्या है पेन ड्राइव। अब इसको हम इसमें फंसाते हैं, इसको हम इसमें फंसाते हैं और ये किस में कनेक्ट कर देते हैं हम, ये कनेक्ट देखो ये तो मोबाइल से कनेक्ट करके डाटा को इस यूएसबी में लेके आते हैं और ये यूएसबी निकाल करके हम इस एलईडी में लगा देते हैं, तो क्या होता है कि इसका डाटा एलईडी में ट्रांसफ़र हो जाता है और पिक्चर चला करके हम अपने क्वेश्चनों को दिखाते रहते हैं। और हमारा इधर तो क्वेश्चन दिखेगा और इधर हमारा क्या होगा, सॉल्व होगा। तो ये है हमारा देसी जुगाड़, बिल्कुल देसी वाला गांव का एक देसी जुगाड़ है ये, और बहुत ही मस्त जुगाड़ है ये। और इससे क्या होता है कि वीडियो की क्वालिटी भी बहुत अच्छे से आ जाती है। आप देख रहे हो माइक कौन सा यूज़ कर रहे हैं, ये माइक यूज़ कर रहे हैं हम, ये आहूजा का, ये आहूजा का माइक जो है ना, आहूजा H B M sixty C C का माइक प्रयोग करते हैं। लेकिन इससे पहले मैं यूज़ करता था दोस्तों, इससे पहले मैं यूज़ करता था बोया का, बोया का माइक यूज़ करता था। लेकिन ये क्या होता है, इसमें ये नॉइस कैंसिलेशन उतना नहीं हो पाता है, इसमें नॉइस आती है, बैकग्राउंड वाला जो साउंड होता है वो इसमें देखने को मिलता है, लेकिन इसमें बिल्कुल नहीं देखने को मिलता है। एक माइक और बाय किया था, एक माइक और बाय किया था। अब ये माइक कहाँ से बाय किया, ये माइक कहाँ से बाय किया, मैं भी यूट्यूब पे खोजने लग रहा था कि भैया कहाँ से बाय करें कहाँ से नहीं करें। अगर ये बाय कर भी लेते हैं, ख़रीद भी लेते हैं फ्लिपकार्ट अमेजोन से, तो इसमें प्रॉब्लम क्या आती है, इसमें कनेक्टर की प्रॉब्लम आती है। किसकी प्रॉब्लम आती है, कनेक्टर की। वो कनेक्टर की भी प्रॉब्लम मैं आपको बताऊंगा। तो मैंने ये कहाँ से बाय किया था, एक सिलेक्टपुर कंपनी है, यूट्यूब चैनल है, सिलेक्टपुर यूट्यूब चैनल है, उससे मैंने ये बाय किया था। तो पूरा का पूरा सेटअप उनने मुझे दिया था। अब ये कितने का पड़ा था, ये पड़ा था उन्नीस सौ रुपये का। कितने का पड़ा था, उन्नीस सौ रुपये का। अब मैं और आहूजा का hundred mic E W M hundred mic मैंने परचेस किया था फ्लिपकार्ट से, लेकिन परचेस किया था कि ये सेटअप चलेगा या नहीं चलेगा, लेकिन फिर कनेक्टर की समस्या थी इसमें। तो ये आप देख सकते हो, ये वाला माइक मैंने फ़्लिपकार्ट से बाई किया था, ये वाला माइक मैंने फ़्लिपकार्ट से बाई किया था, लेकिन इसकी भी वॉइस अच्छी है, लेकिन इसमें भी नॉइस कैंसिलेशन उतना अच्छा नहीं है, अगर उन्नीस बीस फ़र्क रहता है। ये भी बहुत बढ़िया है और थोड़ा सा मतलब प्रोफेशनल भी लगता है, और ये वाले में नॉइस कैंसिलेशन बिल्कुल हंड्रेड परसेंट होती है। ये वाला जो है ना माइक द बेस्ट है, और ये भी द बेस्ट है, लेकिन इसमें अगर बीस पर हंड्रेड परसेंट अगर नॉइस कैंसिलेशन होती है तो इसमें नब्बे से पंचानवे परसेंट नॉइस कैंसिलेशन देखने को मिल जाती है। अब अब और देख लेते हैं हम और क्या है। ये वाइट बोर्ड है, आपको अच्छे से पता है, ये आठ बाई चार का है, आठ फीट इसकी लंबाई है और चार फीट इसकी चौड़ाई है। अब और क्या, ये हमारी यहाँ पर के इंक रखी रहती है और ये हमारे मार्कर है, ये हमारे क्या है, मार्कर है। और इसको साफ करने के लिए एक ये कपड़े का क्या बना के रखा, डस्टर बना के रखा, जो इस प्रकार से हम क्या कर देते हैं, साफ कर देते हैं। और ये क्या लगा के रखें, जो आपके कोलगेट करने के होते हैं वॉशरूम में, तो वो जो है ना यहाँ पर हैंगर लगा के रखा हमने, और इसमें हम यहाँ पर इसको रख देते हैं। और यहाँ पे हम पूरे की पूरे क्या रखते हैं, इंक रखते हैं। और उसके बाद में और क्या स्पेशल है इस देसी जुगाड़ स्टूडियो में, तो एक और हमारे पास ये है कि ये ये एक वाइट बोर्ड छोटा सा है। ये वाइट बोर्ड क्या है, छोटा सा है। आपको अच्छे से पता होगा, आपको अच्छे से पता होगा कि अब इसका प्रयोग कैसे करते हैं, अब इसका प्रयोग हम कैसे करते हैं। अब हमारा ये वाइट बोर्ड है और हमारे पास एक और ये है, ये है स्टैंड। ये स्टैंड ये एडजस्टेबल हो सकती है, ये एडजस्टेबल हो सकती है इस प्रकार से, इस प्रकार से कर सकते हैं, इस प्रकार से कर सकते हैं एडजस्टेबल। यानी कि अगर आपको बैठ के पढ़ाना है, बिना चेहरा दिखाए अगर बैठ के पढ़ाना है, तो इसको किस प्रकार से पढ़ देखेंगे हम, इसको इस प्रकार से देखने वाले हैं। इस पे हो जा, ऐसे बैठ जाते हैं और यहाँ पर मोबाइल को हैंग कर देते हैं इस, इस स्टैंड में, और यहाँ पर हमें जो भी बताना होता है वो बता देते हैं बिना चेहरा दिखाए, क्योंकि मोबाइल यहाँ रहता है, सिर्फ और सिर्फ कंटेंट दिखता है यहाँ पर, और बैठ कर के भी आप क्या बना सकते हो, अपनी वीडियो को बना सकते हो। तो बस इतना ही हमारा सेटअप है, ये बिल्कुल देसी स्टूडियो सेटअप है, और आपको भी इस प्रकार का सेटअप बनाना है तो आप कमेंट्स बॉक्स में मेरा सजेशन ले भी सकते हैं, और आप चाहो तो इस को फ्रेम को देख भी सकते हो कि एक 10 एम एम का सरिया लेकर के आप अपनी स्टैंड को कैसे एडजस्टेबल बना सकते हो। देखो ये, ये ऊपर भी जाती है और नीचे भी आती है, ये, और ये नीचे भी आ जाती है, ये, और ये चारों तरफ घूम भी जाती है इस प्रकार से। और यहाँ पर रबड़ लगा के रखिए ताकि मोबाइल ऐसे करके ऐसे लगा दे ताकि मोबाइल नीचे ना गिरे। तो ये है हमारा होता है ग्रामीण क्षेत्र का देसी सेटअप। बिना पैसों के अभाव में हम कम से कम पैसों में किस प्रकार से स्टूडियो कंप्लीट कर सकते हैं। अगर आपको ये स्टूडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और ये Malwa study YouTube channel को आप सब्सक्राइब करना है और।